मेरे प्रशेशर पुराना हो चुका है तो यहाँ पे हम दो इन दो प्रोसेसर के बारे में बात करेंगे मैं बात कर रहा हूँ Qualcomm Snapdragon 845 versus Qualcomm Snapdragon 855 chipset इन दोनों ही chipset के factors के उपर हम लोग नज़र डालेंगे और आपको बताएंगे कि इन दोनों ही chipset में से आपके लिए कौन सा chipset better होगा So you're watching my YouTube channel Tech Explaner India चली जानते कुछ बढ़िया Guys सबसे पहले हम लोग कुछ general information के बारे में बात कर लेते तो यहाँ पे 64-bit operating system वो operating system होता है जहाँ पे आप 4GB RAM से ज़्यादा का RAM use कर सकते है 32-bit operating system में होता कि आपको सिर्फ 4GB RAM option ही available करवाय जाता है तो यहाँ पे 64-bit operating system की बात करें तो यहाँ पे दोनों ही chipset के पास में यह सुवीदा मौजूद है दूसरी चीज है integrated graphics जो की दोनों ही chipset में मौजूद मिलेगी आपको तिसरी चती semiconductor size आपके chipset का जो semiconductor size है जितना ज़्यादा छोटा होगा chipset का performance उतना ही smooth और better होगा तो यहाँ पे जो snapdragon 845 chipset है यहाँ पे आपको 10NM technology पे बना हुआ मिलता है यही आपको बात करते है Qualcomm Snapdragon 855 chipset की तो यहाँ पे आपको 7NM technology पे बना हुआ chipset मिलता है तो यहाँ पे obviously Qualcomm Snapdragon 855 chipset ही better है दूसरा factor है performance तो यहाँ पे पहला point आता है CPU speed तो यहाँ पे Qualcomm Snapdragon 845 की speed Qualcomm Snapdragon 855 के मामले में काफी सही नजर आती है तो यहाँ पे Qualcomm Snapdragon 845 best है तीसरा factor आता है memory तो यहाँ पे जो आपको RAM speed देखने को मिल जाती है Qualcomm Snapdragon 845 में 1866 MHz की देखने को मिल जाती है यही अगर हम लोग बात करते Qualcomm Snapdragon 855 की तो यहाँ पे आपको 2133 MHz की speed देखने को मिलती है तो यहाँ पे obviously Qualcomm Snapdragon 855 chipset better है memory bandwidth की अगर हम लोग बात करते हैं तो Qualcomm Snapdragon 845 में आपको 29.9 GB per second की bandwidth मिल जाती है Qualcomm Snapdragon 855 में आपको यहाँ पे 31.79 GB per second की bandwidth देखने को मिलती है मतलब obviously यहाँ पे भी Qualcomm Snapdragon 855 chipset better नजरा रहा है अगली चीज़े memory channels देखो जीतने ज्यादा memory channel होगे उतना ही अच्छा data transfer आपको देखने को मिलेगा memory और CPU के बीच में तो यहाँ पे अगर memory channel की बात कर रहे है तो यहाँ पे Qualcomm Snapdragon 845 में आपको 4 channel मिल जाते हैं लेकिन यहाँ पे Qualcomm Snapdragon 855 में आपको 8 channel देखने को मिल रहे हैं मतलब 4 ज्यादा channel देखने को मिल जाते हैं तो obviously यहाँ पे भी Qualcomm Snapdragon 855 chipset better है अगला point आता है maximum memory size तो यहाँ पे जो Qualcomm Snapdragon 845 है यहाँ पे आपको ज्यादा से ज्यादा 8GB RAM वाला option देखने को मिल जाएगा लेकिन अगर हम लोग बात करते है Qualcomm Snapdragon 855 की तो यहाँ पे आप 16GB तक का RAM यूज कर सकते हैं तो यहाँ पे भी Qualcomm Snapdragon 855 chipset better है अब यहाँ लोग दूसरे features की बात करते हैं सबसे पहला point आता है downloading speed जो की काफी ज़्यादा ज़रूरी चीज है Qualcomm Snapdragon 845 में आपको 1200 Ambit per second की speed मिल जाती है जबकि आपको Qualcomm Snapdragon 855 में आपको 200 Ambit per second की speed देखने को मिल जाती है तो यहाँ पे भी आप जैसे देख पा रहे है Qualcomm Snapdragon 855 chipset better नजर आ रहा है download speed की बात कर लिए अब upload speed की बात कर लेते यहाँ पे Qualcomm Snapdragon 845 में आपको 150 Ambit per second की speed मिल जाती है जबकि आपको Qualcomm Snapdragon 855 chipset में 318 Ambit की speed देखने को मिल जाती है तो यहाँ पे भी Qualcomm Snapdragon 855 best है अब मैं आपको बताऊंगा कि इन दोनों chipset में से Qualcomm Snapdragon 855 chipset better क्यों है पहला point यह है कि 267 MHz ज्यादा RAM speed आपको इसमें देखने को मिल रही है दूसरा point यह है कि 3NM छोटा semiconductor size मिल रहा है which is best तीसरा point आता है 1.6.7 गुना ज्यादा आपको downloading speed आपको इसमें देखने को मिल जा रही है यही अगर हम लोग बात करते हैं memory bandwidth की तो यह भी आपको यहाँ पे ज्यादा देखने को मिल रही है Qualcomm Snapdragon 845 के comparison में अगला point आता है memory channels जो कि आपको यहाँ पे बहुत ज्यादा जरूरी है किसी भी chipset के लिए तो यहाँ पे आपको चार extra देखने को मिल जाते है अगला point आता है memory size तो यहाँ पे आप 16GB तक का memory यूज कर सकते हो इस chipset के बदोलत जो कि Qualcomm Snapdragon 855 है अगली चीज काफी कम लोग जानते होंगे कि यहाँ पे जो ECC memory का support मिलता है वो Qualcomm Snapdragon 845 chipset में नहीं मिलता है अब आप बोलोंगे कि ECC memory होती क्या है तो यह होता है error correcting code memory क्या? error correcting code memory जो की काम आता है कोई भी अगर data जो होता है वो corrupt होता है तो उसको detect करने के काम आती है और उसको फिर उसको correct करने के काम आती है तो यह जो सुईदा है आपको Qualcomm Snapdragon 855 में देखने को बिल जा रही है तो भाईयो यह था आप लोगों के लिए ऐसा comparison जो की काफी ज़्यादा ज़रूरी था काफी लोग यह confusion में थे कि Qualcomm Snapdragon 845 अच्छा है या Qualcomm Snapdragon 855 ज़्यादा तर लोग तो यही बात करेंगी Qualcomm Snapdragon 855 चिपसेट ही बेटर है जो नया वाला आया है वो उत्ता बेटर नहीं है तो यहाँ पर मैंने आपको comparison करके भी बता दिया है कि यहाँ पर Qualcomm Snapdragon 855 चिपसेट बेटर है आपकी क्या राया है comment box पर comment करके मुझे जरूर बताईएगा कि क्या आप सोचते हैं इन दोनों चिपसेट के बारे में तो फिलहाल में इस वीडियो में इतना ही मैं सोच रहा था कि यह comparison की जो वीडियो है मैं continue रखना चाहता हूँ तो यहाँ पर अगर आपको जरूरत है चिपसेट comparison की तो आप please comment करके बताएए कि आपको चिपसेट comparison चाहिए या फिर आप चाहते हैं smart phones का comparison तो यह भी मैं available करवा दूंगा अपने चैनल पर तो फिलाले इस वीडियो में इतना ही मिलेंगे अगले टेक वीडियो में तब तक के लिए बाए